अजी सुनिये तासबा में काम कर रहे हैं और महिने का अच्छा खसा तनखा उठा रहे हैं और उपरी कमाई भी कर रहे हैं और घर की पत्ते को दासी बना के रखे हैं आरे क्या जरूरत हैं जल्दी साब साब बताओ नवकरानी घर की जफाई और बरतन थोने के कामाई नवकर बाजार लाना पश्रू को खिलाना पिलाना और कपड़े धोने का काम करेगा तो फिर सुख काम में देर किस बात की जाईए एक नोकरानी नोकर को ढूंड के लाईए इतना कश्ट जो मैं करता हूँ चाहूं तो तुम्हारे लिए भूत के मुझ से भी राम राम निकलवाद चलता हो लक्ष में सच्मुझ लक्ष में भोजन इतना स्वादिष्ट बना था ना क्या बताओ तुमको अम्रित एकदम अम्रित था जितना नोकर नोकरानी रखो न क्यों भोजन लेकिन तुम ही बनाओगी याद रखना प्रडाम दी गौपाल बाबू प्रडाम के लक्ष में आवाज लगाने से कुछ नहीं मिलेगा अरे हम लोग भीक लेने नहीं आये हैं अब काम के लिए आदमी जूरते थे इसलिए आये नाम क्या है अजी नकूल और साथ की इस्त्री या मेरी पतनी बतासी है बापरे बाब बतासी नकूल दाना सब एक साथ छेना कहा है यरा यरा अरे वाब बतासा नकूल दाना छेना सब एकी साथ सजा कर लाए हो क्या क्या काम करना होगा जानते हो वह सब मुझे पता है शिर्प आप बताए कितना तनखा दीजिएगा खाना पीना मिलेगा साल में चार साथिया मिलेगी और वहने के बारा रुपए मिलेंगे समझे तुम लो बोलो तयार हो हाँ ठीक है तब आज से ही काम सुरू करो चलते हैं लक्षमी राज कितनी हो चुकी पता है सोगी नहीं क्या आप सो जाएए मैं इस कपड़े को सील के सोऊंगी महाराज प्रिष्णि चंद्र का परामर्ष दाता गोपाल जिनके दाएं बाएं दोनों हाथ में काम हैं घर में दो नौकर हैं उसकी पतनी फटे कपड़े सिलाई करके पहने थी ची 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 इससे लोग क्या कहेंगे पता है गरीब की पतनी को ज्यादा सजना सवरना ठीक न तलाव में पानी भरने गई थी तलाव से नभीन की बीबी भी आई थी पानी लेने और वो कान में सुने के जुमके पहनी थी जुमके पहन के कितना वो इतरा रही थी और मुझे कितना ताने सुना रही थी कि हां घर में दो दो नोकर है और गहने एक भी नहीं सुनके मुझे कितना सरम आ गया ओहो यही बात है अच्छा तो मैं कल ही सुनार के पास जाओंगा और तुम्हारे लिए दो जोड़े कनफूल ला दूंगा ए देखो देखो मेरी गुड़िया राड़े आप तो थोड़ा हस दो अरे हसो हसो आहां जाइए लोग देखेंगे तो क्या बोलेंगे ठीक है ठीक है जिसे कोई देखने ना पाए वही व्यवस्ता करता हूँ शाम एकदम फालती बात मत करो तुमको बोला था सीता मटर आरे डही आप मटर बिचिया बोले थे हां सीता मटर बोला अरे शाम किस बात का जगड़ा हो रहा है देखो न गोपाल तुम्हारी चाची शाम को सीता मटर हार के बारे में बोली थी यहां मटर विजिया तयार कर दिया है अब तुम्ही विचार करो सीता मटर कोमल लड़किया पहनती चाची क्या छोटी लड़कियों के कपड़े पहनती है क्या जो सीता मटर पहनेगी मटर विछिया और सीता मटर में किसका वजन ज्यादा है सीता मटर चार तोले से कम में नहीं होता है तो जोड़े कनफूल बनाने में कितना सोना लगता यही बकड़िये आदा वरी एक वरी का दाम दस मुहरे इसका मतलब सब मिलाकर लगबग चार मुहरे लगेंग तो सुनो मैं हिसाब में तुम्हारे पास चार मुहरे पाता था तुम्हें तो जरूर याद होगा जाद है जाद है तो क्या हुआ है बोलो ना ना बोल रहा हूँ जब तुम मिल ही गये हो श्याम को भी कुछ अक्रिम राशी देनी होगा इधर घर से आते सवब है मैं मुद्रा भी ज्यादा नहीं लेया पाए तब तुम पावना रकम मेरा देदो, शाम को अग्रिम देदो तुम मुझे ऐसा समझते हो मागूगा नहीं, चाची के लिए सीता मटरहार बनवा रहे हो और मेरे चाने पर ऐसे ऐसा मस करो, ऐसा मस करो, बुड़ा हो चुका हूँ लड़कों के सारे रहता हूँ, इतनी रकम कहां से पाऊंगा बोलो ऐसी बात काकर भुलवाओ मत, जल्दी जल्दी रकम निकालो याद रखड़ा, ये काम अच्छा नहीं किये गुपाल ओ चाचा, मेरी समस्या क्या होगी? छोड़ो, तुम्हारा कोई गयना नहीं साज़े मुझे याद बहुत बड़ा बदमा सर क्या हुआ, ठीक से सोच कर देखू रखू, कर पाऊंगे तो अरे चाचा, लाटी की कसम खाकर कहता हूँ एक अही बार में उसे यमलोग पहुँचा दूँगा इसको जम लोग पहुचाने की बात हो रही है मैं भी जरा सुनू तो वह कोई साधार इंसान नहीं है वह गोपाल है ये सब बात छोड़कर पहले ये बताओ वो कहा मिलेगा सुनो नहीं, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है चलता हूँ, अब जल्दी जल्दी घर चलता हूँ याप याप तुम ठीक से सुने हो तो फील की आखें और नकूल के कांख कभी भी दोखा नहीं खाते हैं मेरा दिमाग में एक बात आई है, सुनो नकूल समझ गए? हाँ, हाँ, मैं सारी तैयारी कर लेता हूँ, आप एकदम चिंता मत करें जा रहा हो लक्ष में, उधर हरीधन मेरी प्रतिक्षा कर रहा है जाए, जाए, ठीक से जाएगा, जैमात अज़, जैमात अज़ क्या माजी, चुपचा बैठे क्यूं है, कल राज से पता ने क्यूं डर डर लग रहा है बता सी पती, जब घर से बाहर रहते हैं, तो थोड़ा मन ऐसा लगता है माजी, देखी, कौन आ रहा है आपके घर पे, अरे, ये तू वो है, उनकी दोस्त अरे, भया, क्या हुआ है, आप वापिस आ गये हैं, आपका सब्य ठीक है न, अरे, वो कहा है, चुप क्यों है आप भावी, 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 क्या हुआ है उनको? गोपाल, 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 चूप मत रहें, बताएं न, क्या हुआ है कल रात में उल्टी करते करते मर गया जी, अब कहां चले गये मुझे छोड़के, जी, मैं किस के साथ रहूँगी? चाचा चाचा गोपाल मर गया कह रहें, कैसे? कल रात पुजा करने शिव मंदिर जा रहा था, बार बार उल्टी आने से मर गया शिव मंदिर जाते जाते कहलाज सोच गया ठीक है, अब तो रास्ता साप हो गया अरे, समसान जाओगे क्या? न, वह सब काम तो रात में हो गया अब उसकी पत्नी का मंगल सुत उतारना और सिंदूर धोना बाकी है इसी के लिए भाग दढ़ हो रही है न, न, गाव कही कुछ लोग है एक सीर से दो शिकार किया हूँ तो आज रात में उसके घर में आग लगा कर उसकी पत्नी को भी मार डालो और उसकी सारी संपत्ती भी अपने हाथ में आज आएगी शूद का शूद और मूल धन भी मिल गया बहुत अच्छा जल्दी जल्दी चलो यही तो चल रहे है ओ शर्मा चाचा ओ शर्मा चाचा तुमने आवाज दी क्या नहीं तो ओ शर्मा चाचा अरे चाचा यह तो गोपाल की आवाज है वह तो मर कर भूत हो गया है वो कहां से आएगा मैं ब्रामबन हूँ मेरे गले में जनेव है मैं भूत से नहीं डरता और विश्वाज भी नहीं करता हूँ ओ चाचा ओ रखो वही आवाज फिर से ए भूत हिम्मत है तो मेरे सामने आओ मैं तुम लोगों के पीछे ही हूँ जरा मुड़ कर देखो राम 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 कैसे हैं चाचा अच्छा हूँ इतनी रात में जल्द बाजी करके कहां जा रहे है मेरे घर में आग लगाने मेरे घर में आग लगाओगे आज ही तुम दोनों की गदर मरोडूँगा अरे बाप रे बाप महराज मुझे लगता है गुपाल कायत अंतिम संस्कार नहीं हुआ आप स्वयम कल उसकी घर जाकर उसकी अत्म संस्कार का क्रिया कर संपन्न करें उसके साथ सौप रामनों का भोजन और दान देने की विवस्ता करें ठीक है यही होगा ठीक है तुम लोग जाओ अंतिम संस्कार के समय कल गोपाल से घर आओ महराज तब आग्या दे हाँ हाँ आई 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 भोजन बहुत दमदार हुआ है क्या चाचा तुमने जो बोला ठीक है राद में लाल टेन और कुछ लकड़ी लाते तो बहुत ही अच्छा होता क्यों सामने बाद बगीचा के पास बहुत डर डर लगता है कुछ नहीं होगा राम नाम जबते जबते चलते रहूं शरीर के रोए रोए खड़े हो रहे हैं मैं तो इन दोनों को मार मार के खलब और के खाऊंगा मैं इन दोनों का मास नोस नोस के खाऊंगा वो चाचा वो अब कौन आ रहा है तुम लोगों का खोन पिऊंगा हाड मांस खाऊंगा और चमडे की ढोल बना कर उस बास के उपर बैड़ कर मज़े में बजाओंगा लगता है गुपाल का भूट हम लोगों की गर्दन मरोड़ेगा भागो चाचा भागो भागो अरे अरे कहां भाग रहे हो कहां जाओगे बच्टे गुपाल की धर में आप लगाना और गुपाल को मारने का सजा तो मिलेगा ही अरे बाप रे बाप अरे बाप रे बाप महराज बचाए हमें बचाए हमें जाशन्सकार और आत्मसांति करने के बाद भी क्या गुपाल का भूट तुम लोगों को खदेड रहा है अरे गुपाल का भूट के वल तुम लोगों कोई क्यों कुछ दिनों बाद उसके पिता की मृत्तिव हो गई और परसो जब मैं कहने करीदने निकला था तो वही बाकी मुत्रा गोपाल मुझसे जबरन वसूला था इसलिए ची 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 यह बहुत बड़ा अन्या है और इसका दंड तुम दोनों को भुगतना ही पड़ेगा सिपाही कैद कर इने कारागार में डालो महाराज इस बार दया करके छोड़ दिजे ऐसी गलती दुबारा नहीं करूंगा मैं भी वादा करता हूँ जीवन में ऐसा अपराद कभी भी नहीं करूंगा हा महाराज बाप रेभाब भूद ये लोग जब अपना अपराद खुद सिकार कर लिया है तो छोड़ दिया जाए महाराज गोबाल मुझे मत मारो मैं गया जाकर तुम्हारा पिंडदान कर दूँगा छोड़ दो मुझे क्या महाराज मैं मरा कर था कि जो आप महारा पिंडदान कर देंगे हाँ शर्मा और रगुद्वारा मुझे जान से मारने की योजना बनाने की बात मेरा नवकर नकुल सुल लिया था इसलिए मैंने भी अच्छाल चली थी आज शाम मैं अपने मित्र हरदन के घर जाओंगा और इस बात का पता किसी को नहीं चलना चाहिए समझ गये तुम ध्यान रखना तब लोगों को मैं क्या बताओंगा तुम बोलोगे कि मैं श्रीव मंदिर में पूजा करने गया हूँ उसके बाद उस राद जब मैं शिव मंदि पूजा करने जा रहा था तो राष्टे में ही उल्टी करते करते मर गया यही ख़वर लेकर हर दन आएगा तिवका ख़वर देगा ख़वर चारो और फैल जाएगी और बदमाशो को पकड़ने में आसानी और सुविदा होगा समझ हां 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 तब तो बड़ा मजय आएगा लेकिन शाओधान मेरे जिवित रहने की ख़वर कोई जान न पाए और हर समय शर्मा के उपर नजर रखोगे और समय निकाल कर उनके गोपनियता की ख़वर हमें देते रहना हम ठीक है माली इसकी चिंता आप एकदम नहीं करना महराड इसके बाद तो आप सब जानते हैं हम सब कुछ तो समझे लेकिन ये तीनों कौन है यह नकुल का लड़का छेना है और ये दोनों उसके दोस्त है इनके नाम है रामू और श्यामू आप जिंदा है मरें नहीं सुन के मेरि क्या हालत हो गई थी आपको पता भी है सुनिए रुकिए अभी में आपकी ख़बर लेती हूं अरे बाप बेल बचाओ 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 बचाओ